और दिल्ली के चाणक्यपुरी के शांति पथ लॉन में आज से ट्यूलिप महोत्सव का आगाज हो गया है, जो 26 फरवरी तक चलेगा। एनडीएमसी ने इस दौरान ट्यूलिप वॉक फॉर और फोटोग्राफी प्रतियोगिताएँ भी आयोजित की है। तो ट्यूलिप महोत्सव का जायजा लिया हमारे संवाददाता रमेश राय ने।
जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। भारत को मेजबानी मिली है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की और दिल्ली को सजाने का, संवारने का जो एक सिलसिला है वो जारी हो चुका है और लगातार आप देखिए कि एनडीएमसी ने फूलों के माध्यम से, वो फूल जो कभी देखने के लिए लोग कश्मीर जाया करते थे, tulip garden देखने जाया करते थे, वो tulip इस समय दिल्ली के एनडीएमसी के इलाके में खिले हुए हैं, जगमगा रहे हैं। रंग बिरंगे tulip के फूल कहीं ना कहीं जो एक प्रेम है, एक भाईचारा है, एक पूरे विश्व को एक घर में करने की जो मंशा है वो दर्शा रहे हैं। और ये tulip के लाल, पीले, सफ़ेद फूल कहीं ना कहीं जो आपसी भाईचारा है उसको भी दर्शा रहे हैं। पर जो सबसे बड़ी बात है, जो सबसे बड़ी बात है कि दिल्ली की जो जनता है वो इन फूलों को देख के मनमोहित हो रही है। और बसंत ऋतु और 14 तारीख का वैलेंटाइन डे, ये कहीं ना कहीं जो प्रेम का प्रतीक है, वो सारी चीज़ें मिलके एक ट्यूलिप महोत्सव का आयोजन किया है एनडीएमसी ने और उसी महोत्सव की शुरुआत आज से हो रही है और 28 तारीख तक वो महोत्सव जारी रहेगा। पर जो सबसे बड़ी बात है कि जी ट्वेंटी की मेज़बानी की जो तैयारी है वो कहीं ना कहीं आगाज हो रही है और वो अपने विदेशी मेहमानों के स्वागत के लिए अपने पलक पावड़े बिछा रही है। इन खिले हुए tulip के फूलों की तरह दोनों बाहें फैलाकर हम अपने अतिथियों का स्वागत करेंगे। तो आइए हम देखें दिल्ली के तमाम चौराहों पे और शांति पथ पे tulip के फूलों की जो क्यारियां हैं वो कितनी सुंदर लग रही है। कैमरामैन आकाश के साथ रमेश कुमार सिंह, Bharat Express के लिए।